Hello and welcome to this session. Hi everyone, this is Rohit Chotai और आप लोगों का स्वागत है lets crack NEET UG पे। सो, आप लोगों को मैं पता तो होगा यार, कई दिनों से ये सेशन हो नहीं रहा है। हाय एवरीवन, क्या हाल है सब लोगों का? सब लोग चिल है? तो यार एक्चुअली uh, 2022 के लिए uh, कुछ दिनों से सेशंस मैंने रोक के रखा था, मैंने आगे केमिस्ट्री को कंटिन्यू नहीं कर रहा था एंड उसका एक रीज़न था because uh, कुछ कुछ प्लानिंग चल रही थी आप लोगों के लिए और वो प्लानिंग आप लोगों को आज रात में बताई जाएगी, ठीक है। तो मैं अकेला ही सारी चीज़ आपको नहीं बता दूंगा, ठीक है। सो अपन थोड़ा सा सरप्राइज रखते हैं आप लोगों के लिए। आज रात को साढ़े नौ बजे आप लोगों के लिए सरप्राइज है एंड हम लोग आ रहे हैं सब लोग, ठीक है। तो इसके बारे में बाद में बात करते हैं। जल्दी से मैं आपको बता दूं आज जो सेशन है इसमें हम किस बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। सो आज हम बात करेंगे थर्मोडायनेमिक्स के अबाउट। अब थर्मोडायनेमिक्स बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। अगर एज अ केमिस्ट्री का चैप्टर कहा जाए तो बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है, आ, लेकिन कई लोगों को नीट एस्पिरेंट्स को स्पेसिफिकली थर्मोडायनेमिक्स को लेके थोड़ा सा आ, आ, मन में थोड़ा क्या कहे अपन, एक संकोच रह जाता है, थोड़ा सा डर रह जाता है, थोड़ा सा आ, ऐसा होता है कि पता नहीं ये क्वेश्चंस हमसे बन पाएंगे नहीं बन पाएंगे या क्या इम्पैक्ट आएगा जब हमारे सामने ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये ये टाइप के क्वेश्चंस जो होंगे, जो थर्मोडायनेमिक्स के जैसे क्वेश्चंस होंगे या फिजिकल केमिस्ट्री के इन जनरल क्वेश्चंस होंगे, इन क्वेश्चंस को लेके हमारे दिमाग में पहले से ही थोड़ा सा एक बैरियर बना रहता है, ठीक है। इट्स ऑल राइट, ठीक है। इसमें कोई आ, मतलब although I come from a engineering background, लेकिन फिर भी मुझे मैथ्स में कोई खास रुचि नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं केमिस्ट्री को भी हमेशा अप्रोच करता हूँ दूसरी तरह से, ठीक है, कि इसका एप्लीकेशन क्या है, इसका यूज़ क्या है, ठीक है, और इसका ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग क्या है। तो थर्मोडायनामिक्स हम लोग साथ में इसी तरह से पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग thermodynamics which is basically movement of heat को ढंग से स्टडी करेंगे। लेकिन सवाल पहले इस पे आता है कि पढ़ तो लेंगे, चलो अब पढ़ना है, डिसाइड किया है तो पढ़ तो लेंगे, वो इशू नहीं है, लेकिन ये कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए थर्मोडायनामिक्स नीट के पर्सपेक्टिव से कितना इंपॉर्टेंट है, इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, कितने क्वेश्चंस आएंगे, हर साल इसका वेटेज क्या होता है, ये सब लोगों का बहुत बड़ा दिक्कत होता है कि यार पढ़ू नहीं पढ़ू, छोड़ू अभी के लिए रहने दूं, बाद में करूँ, ठीक है। सो 2021 वाले लोग जो ये सेशन अटेंड करेंगे उनके लिए शायद ये सेशन थोड़ा सा मज़ेदार रहेगा बिकॉज आपको ऑलरेडी थोड़ा थर्मोडायनेमिक्स के बारे में पता है। एंड 22-23 के लिए this will be a new surprise because thermodynamics को हम लोग एक अलग तरह से अप्रोच करना शुरू करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी एक बार बता दूं कि हमें इसे क्यों इतना सीरियसली लेना है और क्यों हमारे लिए थर्मोडायनामिक्स नीट के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। सो हाय एवरीवन, Welcome to this session. I am Rohit Chotai, I am a mechanical engineer from IIT Kharagpur. मैं पिछले सात साल से केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ and I also had YouTube channel name Funda Kari, तो आप मेरे और भी वीडियोस देख सकते हो यूट्यूब पे, ठीक है। आप यहाँ पे आ गए हो तो जल्दी से मैं आपको बता दूं, Unacademy पे आपका स्वागत है। आप मेरा कोड CHOTAI यूज करके अपने आप को एनरोल कर सकते हो, फ्री Subscription ले सकते हो Unacademy प्लेटफॉर्म का, एंड अपने इस फ्री Subscription से आप बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारे सेशंस, बहुत सारे स्पेशल क्लासेस, क्विजेस, इनको आप एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। चलो आज शुरू करते हैं, बात करते हैं थर्मोडायनामिक्स के बारे में। Thermodynamics this is kind of the पहला फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर है जहां पे हम फिजिकली क्वांटिटी के बारे में बात करने वाले हैं, और वो क्वांटिटी है हीट, ठीक है। हीट को क्वांटिफाई करते हैं हम लोग इस चैप्टर में, और ये जो चैप्टर है थर्मोडायनामिक्स, हर साल NEET में इसमें से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। कितने क्वेश्चन आते हैं? आ, तो मैं आपको अगर पिछले 30-33 साल का एवरेज अगर बता दूं तो यार हर साल करीब करीब दो क्वेश्चन तो पक्का से आते हैं, ठीक है। तो आप ये लेके चल लो कि दो क्वेश्चंस आपको थर्मोडायनेमिक्स के देखने मिलेंगे। किस टॉपिक से देखने मिलेंगे इसमें भी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। लेकिन आप दो तो पकड़ के ही चलो। अब कई बार मतलब ऐसा हुआ है, मतलब कई बार नहीं, कुछ कुछ बार ऐसा हुआ है कि दो के बजाय तीन क्वेश्चंस भी आ गए, ठीक है। और कुछ बार ऐसा भी हुआ है कि जब सिर्फ एक क्वेश्चन आया, ठीक है। तो लेकिन मेजोरिटी हम लोग देखेंगे कि दो क्वेश्चंस तो मिनिमम हमको देखने मिलते हैं। तो आप ये समझ के चलिए कि थर्मोडायनामिक्स से दो से तीन क्वेश्चंस आपके सामने आने वाले हैं। एंड ये क्वेश्चन अगर आपको सच बताऊं बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। दो से तीन क्वेश्चन एकदम आसान, ठीक है। अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, ठीक है, and this is a one time investment, मैं बता दे रहा हूं, ये चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग अगर एक बार आपको आ गई, उसके बाद इस चैप्टर में गिन के आठ से दस फॉर्मूले, ठीक है, और उसमें भी मेजोरिटी अप्लाई जो होते हैं वो गिन के चार या पांच फॉर्मूले बार बार अप्लाई होते हैं। तो एक सिंगल पेज में आपका पूरा का पूरा माइंड मैप रेडी हो जाएगा थर्मोडायनामिक्स का। लेकिन लेकिन इंपॉर्टेंट बात वहीं पे आ जाती है कि इसका जो एप्लीकेशन है, that is that application is in questions. तो आपको क्वेश्चन सॉल्विंग का थोड़ा सा अंदाजा होना चाहिए, आपको क्वेश्चन को समझने का थोड़ा सा अंदाजा होना चाहिए, ठीक है। कई बार इस पे क्वेश्चन जो आए हैं मोस्टली आपके न्यूमेरिकल फॉर्म में आए हैं, लेकिन कई कभी कभी ऐसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी आ जाते हैं जो आपके कॉन्सेप्ट को टेस्ट करता है। इसलिए आपको इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ना जरूरी है। लेकिन एक बार ढंग से पढ़ोगे, I am guaranteeing you, आप NEET में जितने भी क्वेश्चन आएंगे, दो आए तीन आए, सारे क्वेश्चन आप इसके करेक्ट करके आओगे। ये क्वेश्चंस इतने आसान हैं, ठीक है। सो अगर मैं आपको बताऊं कि थर्मोडायनामिक्स में से पिछले 33 इयर्स में जो क्वेश्चंस आए उसका अगर आप ब्रेकडाउन देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो मतलब these are some important topics of thermodynamics. First law of thermodynamics, enthalpy and enthalpy changes, bond energy, bond enthalpy, heat capacity, specific heat, Hess law जहां पे आप हीट को एनर्जी को ऐड करते हो, ठीक है। uh, फिर एंट्रोपी एंड एंट्रोपी चेंज, और ये इसी का एंट्रोपी का जो रिलेशन होता है गिब्स फ्री एनर्जी के साथ। And the third law of thermodynamics which is basically around के uh, जो टेम्परेचर होता है वो एक टेम्परेचर uh, कैसे डिफाइन करता है किसी एक सब्सटेंस की एनर्जी का, प्योर क्रिस्टलाइन सब्सटेंस का एनर्जी कितना होता है और कैसे हम उसको यूज करके बाकी के सब्सटेंसेस बना सकते हैं and we can figure out the energy changes, ठीक है। तो ये बेसिकली एक मोटा मोटी ब्रेकडाउन है थर्मोडायनामिक्स के चैप्टर्स का। लेकिन अगर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें अगर हम बात करें जिसके ऊपर maximum number of time question आए, तो आप देख सकते हो 22%, 21% जो आपके पास यहाँ पे लेफ्ट साइड में है, ये कौन से चैप्टर्स है? These are third law of thermodynamics and Gibbs free energy. तो ये इसके अराउंड सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं जनरली। मतलब अगर आप कहो कि दो क्वेश्चन आने वाले हैं तो आप कह सकते हो कि एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली इनमें से पूछा जाएगा। And this is basically around Gibbs energy and entropy, ठीक है। अब ये गिब्स फ्री एनर्जी और एंट्रोपी ये थर्मोडायनामिक्स के थोड़े आगे वाले पार्ट है, मतलब ये थर्मोडायनामिक्स के एंड वाले पार्ट है। आ, इसी के साथ मतलब आप समझ सकते हो कि थर्मोडायनामिक्स ये चैप्टर खत्म होता है। अब आप समझ लीजिए कि जो पार्ट पे ये चैप्टर खत्म हो रहा है, अगर आपको वो समझना है तो आपको चैप्टर का शुरुआत बहुत अच्छे से समझना जरूरी है। इसलिए ये जो सेशंस होंगे जो 2022 और 2023 के लिए होंगे, ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग फ्रॉम द स्टार्ट, ठीक है। इसलिए ये वीडियो मैंने आप लोगों के लिए पहले बनाया बिकॉज मैं आप लोगों को अभी बता देना चाहता हूं कि ये सेशंस जो है ये हम कल से स्टार्ट करने वाले हैं। लेकिन जब हम ये सेशन स्टार्ट करें तो आप कोशिश कीजिएगा कि आप डे वन से सारे के सारे सेशंस अटेंड करो। This is specifically for 2022 and 2023। क्यों? क्योंकि आप लोग थर्मोडायनामिक्स को पहली बार अलग अलग नजरिए से पढ़ने वाले हो, ठीक है। नाउ थर्मोडायनामिक्स एज सच देखा जाए तो आप इस चैप्टर को नहीं छोड़ो तो बेहतर रहेगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है, ये क्वेश्चंस आप आपको याद होगा मैंने एक पिरामिड एक्सप्लेन किया था। वो पिरामिड में मैंने एक्सप्लेन किया था कि एफर्ट वाइज आपको किन किन चैप्टर्स में एफर्ट थोड़ा ज्यादा डालना पड़ता है। थर्मोडायनामिक्स जो मिड वाला पार्ट है, ठीक है, मिड वाले पार्ट में थोड़े अपर एंड में आता है, ठीक है। ये जो पार्ट है this is where you have to put in an effort, उसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। जैसे आपको कई जगह कुछ रटना पड़ता है, यहाँ पे आपको रटना नहीं पड़ेगा, आपको यहाँ पे मल्टीपल टाइप ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ेगा। लेकिन उसके बाद इसका एप्लीकेशन बहुत आसान है। इसके एप्लीकेशन में मैं आपको बता रहा हूं आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। सो, आपको बस मैं इतना ही कहूंगा, कल से ये जो सेशन स्टार्ट होने वाले हैं उसका टाइमिंग्स मैं आप लोगों को बता दूं। हम लोग मिलेंगे lets crack neet ug इस यूट्यूब चैनल पे, and this session is for 2022 and 2023 students. हम मिलेंगे मंडे से सैटरडे शाम को 8 बजे, ठीक है। तो हर रोज शाम 8 बजे हम मिलेंगे एंड थर्मोडायनामिक्स की कहानी को थोड़ा थोड़ा आगे ले जाएंगे। आप समझ सकते हैं करीब करीब दस से ग्यारह सेशंस में मैं थर्मोडायनेमिक्स को कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। इसके बाद आपको थर्मोडायनेमिक्स को लेके अगले दो साल तो कभी सोचने की जरूरत नहीं, उसके बाद भी अगर आपको याद रहे तो क्या बात है, मजा आ जाएगा, ठीक है। So hi everyone, this is these are some of the batches which are starting on Unacademy. मैं जल्दी से आपको बता दूं, Unacademy पे कई सारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। These are plus courses, मतलब apart from this YouTube course अगर आप चाहते हो आपको एक्स्ट्रा अटेंशन चाहिए, आपको एक्स्ट्रा ध्यान देना है कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स को लेके, स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स को लेके, उनकी प्रैक्टिस को लेके, then this courses are recommended for you. ये कोर्सेस आपके फ्री Subscription से नहीं अनलॉक होंगे, इनको अनलॉक करने के लिए आपको प्लस Subscription खरीदना होगा। कोर्सेस है nurture batch which is for 2023 जो आज 9 जून से स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद विजय भव बैच अगेन फॉर 2022-23 आज से स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद रिवीजन बैच है फॉर neet 2021, ये भी आज से स्टार्ट हो रहा है। And toppers batch, now this is a batch जहां पे हम लोग lets crack NEET UG की जो फैकल्टी हम लोग यहाँ पे पढ़ाते हैं, यहाँ पे अंकित सर है, बकुल सर है, अर्चना मैम है, शिवानी मैम है और मैं हूँ, ठीक है। The timings for this batch will be detail में आपको uh, सारा का सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल्स पे। Uh, लेकिन अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूं तो केमिस्ट्री के सेशन यहाँ पे इस uh, जो मंथ है, इस मंथ में हम लोग कवर करने वाले हैं केमिस्ट्री में gaseous state and chemical equilibrium. तो आप में से जिनका गैशियस स्टेट और केमिकल इक्विलिब्रियम में तकलीफ चल रहा है उनके लिए मैं बता दूं, this is specifically for 2022 students, ठीक है। ये 2023 के लिए नहीं है क्योंकि 2023 के लिए आ, ये सेशंस थोड़े और ज़्यादा विस्तार में होंगे। टॉपर्स बैच इज अ थोड़ा fast track batch which is for students जिन्होंने अपना 11th कर लिया है लेकिन उनको बहुत जल्दी से सारा रिकॉल करके आगे बढ़ना है एंड दिसंबर तक अपना कोर्स कंप्लीट करना है, ठीक है। So this is specifically for 2022 batch. यहाँ पे gaseous state and chemical equilibrium पे सेशन स्टार्ट हो चुके हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस 2021 के लिए जो है, 2021 के लिए क्विज स्टार्ट हो गया है, which will quiz start हो रहा है which will be starting from 10th of June. Now this is very important कि आप लोग ये क्विजेस अटेंड करो। ये क्विज का शेड्यूल मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। uh, Swastik please, thank you, and comment में, ठीक है ना। तो आप लोगों को मैं बता दूं, अगर आपने प्लस Subscription नहीं लिया है अभी तक तो आप लोग प्लस Subscription ले सकते हो। थ्री मंथ्स का प्लस Subscription है 17,500 का। अगर आप इसमें यूज करते हो मेरा कोड CHOTAI तो आपको मिलेगा 10% डिस्काउंट। अगर आप 12 मंथ्स का Subscription लेते हो तो ये पड़ेगा आपको 38,500 का, which after discount comes around 34,650। And अगर आप 24 मंथ्स का Subscription लेते हो तो it is for 56,000, 10% discount के बाद this will be somewhere around 50,400। अब सवाल ये है कि आपको इतना सही Subscription मिलेगा? जी नहीं। आज है वेनसडे, तो एज सच अगर आप देखो वन ईयर पे टू मंथ्स का Subscription फ्री था, टू इयर्स पे थ्री मंथ्स का Subscription फ्री था, लेकिन आज जो है, आज है वेनसडे, तो आज आप अगर थ्री मंथ्स का Subscription लेते हो तो थ्री मंथ्स के Subscription पे आपको मिलेगा वन मंथ फ्री, ट्वेल्व मंथ्स के Subscription पे आपको मिलेगा three months free and twenty four months के Subscription पे मिलेगा आपको four months free. Now this is only valid for today, today is ninth of June, ठीक है। तो ये सिर्फ आज के लिए वैलिड है, इस चीज को याद रखना। आ, अगर आपने अभी तक Subscription नहीं लिया तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा ले लो, बिकॉज जैसे हालात है हम लोगों की पढ़ाई ऑनलाइन ही होने वाली है। एंड अगर आप लोगों ने अभी तक Unacademy का फ्री Subscription एक्सपीरियंस किया है तो then let me tell you, आप किसी भी यहाँ पे प्लस स्टूडेंट से पूछ सकते हो, the plus universe is a big universe, वहाँ पे और भी बहुत ज़्यादा कंटेंट है। आपको सडनली लगेगा कि Unacademy पे इतना ज़्यादा कंटेंट था जो शायद मेरे को पहले दिख ही नहीं रहा था। तो that's why this Subscription is important for you. And apart from that आपके यहाँ पे क्विजेस होंगे, टेस्ट होंगे और आप अपने पूरे परफॉर्मेंस को यहाँ पे देख सकते हो, फॉलो अप कर सकते हो, आप समझ सकते हो आपको कहाँ पे और अपने आप को बेटर करना है। सो, ये सारे पर्सपेक्टिव से आपके लिए ये Subscription फायदेमंद होगा। एंड अगर आप Subscription नहीं खरीदना चाहते हो, आप चाहते हो कि मैं यहाँ पे स्कॉलरशिप जीतूं, then even that is possible. हर संडे को, हर संडे को ग्यारह बजे होता है, दिन में इलेवन ए एम को होता है Unacademy Combat. इसमें जो टॉप थ्री students होते हैं इनको हंड्रेड परसेंट फ्री Subscription मिलेगा। तो Unacademy Combat पे एनरोल करने के लिए भी आप यूज कर सकते हो मेरा code CHOTAI. This is a completely free exam, ठीक है। एंड अगर आप प्लस Subscription लेना चाहते हो तो again you can get ten percent discount using my code CHOTAI, ठीक है। So you can keep following me on Unacademy platform. आप अपना अपना फ्री Subscription अनलॉक कर लीजिए। मुझे आप फॉलो कर सकते हो Rohit Chotai on Unacademy platform, ताकि आपको जितने भी मेरे सेशंस हैं उनके नोटिफिकेशंस आते रहे, ठीक है। So that's all for tonight. मैं आप लोगों से मिलूंगा वापस बहुत ही जल्द, कल शाम आठ बजे शुरू करेंगे हम लोग थर्मोडायनामिक्स, ठीक है। एंड आई होप आप लोग सब रेडी हो, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी इश्यूज हो तो आप इस वीडियो के कमेंट्स में मुझे बता सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, अगर आपको ये लग रहा है ये आपके लिए यूजफुल है, तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा एंड लाइक करना जरूर भूलिएगा मत, ठीक है। चलो, thank you so much. I will see you tomorrow at eight P M. Bye.